Hello everyone, welcome to my YouTube channel maestrochartist. My name is Rahul. Stock market technical analysis की सीरीज में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम लोग bank of india stock का एनालिसिस करने वाले हैं। कंटिन्यूअसली कंसोलिडेशन जोन पे मूव करने के बाद बहुत अच्छा ब्रेकआउट दिया है, रिटेस्ट किया है और अपसाइड पे कंटिन्यूअसली मूव करता जा रहा है। मैंने आपको अपने पुराने वीडियोस में भी एक्सप्लेन किया था कि जब भी इस टाइप का आपको कंसोलिडेशन का बॉक्स कहीं पे देखने को मिले जो मल्टी ईयर या मल्टी मंथ आपका कंटिन्यूअसली चलता है, उसके बाद जब भी ब्रेकआउट होता है तो जितनी भी कंसोलिडेशन बॉक्स की रेंज रहती है, जो यहाँ पे एक्जैक्टली अपन निकाल के देखें तो एटी रुपीज, एट्टी टू रुपीज की निकल के आ रही है। तो अपसाइड पे आपका जो मिनिमम टारगेट है यहाँ से एटी, एट्टी टू रुपीज का तो भी होना चाहिए। वन टेन को नीचे जब इसने निकाला था तो आपको नेक्स्ट टारगेट यहाँ पे एट्टी टू रुपीज का होता, तो वन नाइनटी टू के बाद देखेंगे आप तो यहाँ पर एग्जैक्टली आपका रेजिस्टेंस लेवल ऑटोमेटिकली निकल के आ रहा है। मैं यहाँ पे मार्क करके रख देता हूँ। अभी आपका प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग एंट्री का होनी चाहिए, स्टॉप लॉस का होना चाहिए, टारगेट का होना चाहिए। एक कप एंड हैंडल पैटर्न का यहाँ पे फॉर्मेशन हुआ था, बहुत अच्छा फॉर्मेशन दिख रहा था। ये कप का फॉर्मेशन है, ये हैंडल का फॉर्मेशन है। उसके बाद इसको रिटेस्ट करके यहीं पे एक बहुत अच्छा ब्रेकआउट भी दिया है। प्रीवियस स्विंग के पास अपना स्टॉप लॉस होता है और वन टेन पे एंट्री होती, पहली एंट्री यहाँ निकल के आई। मंथली टाइम फ्रेम में अपने को क्लियर कट इंडिकेशन ये पता चल जाता है कि स्टॉक का ट्रेंड क्या है। वीकली टाइम फ्रेम में अगर हम देखें तो यहाँ पर कंटिन्यूसली एक और कंसोलिडेशन जोन यहाँ पे बना रहा है। ये फोर, थ्री टू फोर वीक से कंटिन्यूसली इसी जोन पे अगर आप देखेंगे तो मूव कर रहा है। एक ट्रेंड लाइन का भी यहाँ पे फॉर्मेशन आपको दिखेगा। जैसा मैं आपको एक बॉक्स हटा के कंटिन्यूसली एक ट्रेंड लाइन का भी फॉर्मेशन दिखाता हूँ। यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन का भी फॉर्मेशन चल रहा है जिसका ब्रेकआउट बहुत अच्छा हुआ है, जो अपने को डेली टाइम फ्रेम में क्लियर कट दिख जाएगा। यहाँ देख रहे हैं हम मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस कितना ज्यादा जरूरी है। हम लोगों ने मंथ, मंथ से स्टार्ट किया था और वीक पे भी देखा और अभी हम डेली टाइम फ्रेम पे आए। अभी एंट्री बहुत अच्छी दिख रही है। यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम में एक क्लोजिंग मिली है अपने को, 143 के पास इसकी क्लोजिंग हुई है। 144 का लेवल जब ये निकालता है, 145 का लेवल जब ये निकालता है अपना ऑल आज का जो हाई रहेगा वो, तो आप प्रीवियस स्विंग के पास स्टॉप लॉस रख के जो 128 रुपीज के पास आ रहा है एग्जैक्टली अगर आप यहाँ पे रख, रखना चाहे तो आप 123 के पास भी रख सकते हैं, या स्टॉप लॉस अगर आपको रखना है तो 128, 126 के पास भी आप रख सकते हैं। आपके पास दोनों चॉइस आपके ऊपर है। इनसाइड बार कैंडल का भी यहाँ पे फॉर्मेशन है, वीकली टाइम फ्रेम में आपको क्लियर कट दिख जाएगा। ये मदर कैंडल है, ये उसके नीचे बेबी कैंडल है और कंटिन्यूसली प्राइस जो है इसी प्राइस बैंड के अंदर पे ट्रेड कर रहा है। तो अपने को ये भी एक कंफर्मेशन यहाँ से मिली है, ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट की भी कंफर्मेशन यहाँ से अपने को मिली है। 145 के पास आपकी एंट्री होनी चाहिए, 138, 128 रुपीज के पास आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए और अपसाइड पे टारगेट मिनिमम वन इस टू टू का मैंने आपको बताया है, जो एग्जैक्टली आप देखेंगे तो सेवनटीन रुपीज का यहाँ से स्टॉप लॉस निकल के आ रहा है। तो मिनिमम टारगेट आपका यहाँ से थर्टी फोर रुपीज का होना चाहिए, जो वन एट्टी रुपीज के पास या वन सेवेंटी नाइन रुपीज के पास निकल के आ रहा है। जो कंसोलिडेशन जोन का टारगेट है वो अभी तक आया नहीं है, तो आप चाहे तो अपसाइड के लिए वन नाइनटी फाइव रुपीज के टारगेट के लिए रख सकते हैं। स्टॉक बहुत अच्छा दिख रहा है, बुलिश साइड पे दिख रहा है। मोमेंटम अगर आप देखना चाहे तो मोमेंटम पॉसिबल इस कैंडल के ऊपर आएगा। वन फिफ्टी सिक्स रुपीज के पास एक सडन मोमेंटम देखने के लिए मिलेगा। उस समय आप अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करके इसको अपसाइड के लिए होल्ड कर सकते हैं। अपसाइड के लिए मार्जिन भी बहुत ज्यादा है और एग्जैक्टली यहीं पे इसने पहले भी सपोर्ट लेने की कोशिश किया था, तो हो सकता है कि यहाँ से शार्प मोमेंटम अपने को देखने के लिए मिले। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो आपको पसंद आ रहा है, प्राइस एक्शन के पॉइंट्स अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो उसको लाइक कर दीजिए। अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.